Hello students, welcome to English classes u p board. Students, इस वीडियो में आज हम पोयम स्टडी कर रहे हैं how to tell wild animals. ये पोयम क्लास टेंथ के सिलेबस से रिलेटेड है और इस पोयम का टाइटल कहता है कि जंगली जानवरों को हम किस प्रकार बताएं। ये पोयम लिखी गई है कोरोलिन वेल्स के द्वारा और ये पोयम एक बहुत ही मजाकिया, हंसी मजाक वाली पोयम है जो खतरनाक जंगली जानवरों को एक रिदम के अनुसार, कविता के अनुसार डिस्क्राइब करती है। तो आइए स्टडी करते हैं poem how to tell wild animals. If ever you should go by chance to jungles in the east, यदि कभी आप बाय चांस पूर्व दिशा की तरफ जंगलों में जाते हैं, and if there should to you advance a large and tawny beast, और यदि वहां आपके सामने आगे बढ़ता हुआ एक विशाल टाउनी हल्के भूरे पीले रंग का एक बीस्ट, बहुत विशालकाय जानवर आपके सामने आ जाता है, इफ ही रोर्स, और यदि वह दहाड़ता है, एट यू, आपकी तरफ, एज यू आर डाइंग, और आपको ऐसा डर लगे कि जैसे आप मर जाएंगे, if he roars at you as you are dying, you will know it is the Asian lion. तो आप समझ जाएंगे, आप जान लीजिए कि ये कौन सा जानवर है, एशियन लायन, ये एशिया का लायन है। जब आपको उसकी दहाड़ से मरने जैसा डर लगने लगे तो ये एशियन लायन है। और if some time when roaming round a noble wild beast greets you, और यदि कभी रोमिंग अराउंड, इधर उधर घूमते हुए एक नोबल वाइल्ड, एक जंगली जानवर आपसे आकर ग्रीट करता है, मतलब आपको हेलो बोलता है, with black stripes on a yellow ground, जिसके शरीर के पीली धरती पर ब्लैक स्ट्राइप्स, भूरे रंग की धारियां हैं, जैसा कि आप यहाँ पिक्चर में देख सकते हो। With black stripes on a yellow ground, just notice if he eats you, और तभी वह आपको खाने के लिए दौड़ता है। This simple rule may help you learn the Bengal tiger to discern. तो ये सोचने की बात है, ये एक साधारण सा नियम है जो आपकी मदद करेगा और सिखाएगा कि ये कौन है। यह है बंगाल टाइगर है, बाघ जिसे कहा जाता है और इसे बंगाल टाइगर भी कहा जाता है।
If strolling forth a beast you view whose hide with spots is peppered, और यदि इधर उधर घूमते हुए आपको एक बीस्ट, एक विशाल जंगली जानवर आप देखते हैं जो छिपा हुआ है अपने धब्बेदार काली मिर्च जैसे धब्बों के साथ। इस स्टेंजा में जिस जानवर के बारे में कहा जा रहा है उसकी बॉडी पर पेपर्ड काली मिर्च जैसे छोटे-छोटे स्पॉट्स हैं और उन्हीं धब्बों की वजह से वह आसानी से हाइड अपनी बॉडी को छिपा लेता है। As soon as he has leapt on you, you will know it is the leopard. जैसे ही वह आपके ऊपर झपटेगा तो आप जान जाओगे कि वो कौन है। That is leopard. Leopard means तेंदुआ, जि-, जिसकी पिक्चर आप यहाँ देख सकते हैं। It will do no good to roar with pain, he will only lap and lap again. और वह दर्द से चिल्लाएगा नहीं, दर्द से चिल्लाना अच्छा नहीं होगा। He will only lap and lap again. वह हर बार छलांग लगाएगा और दोबारा फिर से छलांग लगाते हुए चला जाएगा। If when you are walking round your yard, और यदि कभी अपने आँगन में टहलते हुए you meet a creature there, वहाँ आपको एक प्राणी, एक जानवर मिलता है, हु हग्स यू, जो आपको गले लगा लेता है, वेरी वेरी हार्ड, बहुत बहुत ज्यादा कसकर। Be sure it's a bear, तो फिर आप निश्चित हो जाइए कि ये गले लगाने वाला जानवर कौन है। इट्स अ बेयर, यह एक भालू है। If you have any doubts I guess, और यदि आपको कोई शक है, I guess, तो मेरा अनुमान है, he will give you just one more cares, तो वह केवल आपको बहुत ज्यादा प्यार कर रहा है। केयर्स, केयर्स मीन्स केयर करना, परवाह करना, तो वह आपको बहुत ज्यादा प्यार करता है, इसीलिए आपको वो गले लगा रहा है। Though to distinguish beast of prey a novice might nonplus, यद्यपि ऐसा भी शिकार करने वाले जानवर हैं जो दूसरे लोगों को कंफ्यूज कर देते हैं। नॉविस मीन्स नौसिखिया, जो शिकार करने में अभी नए लोग हैं। नॉन प्लस उनको कंफ्यूज कर देना, उनको रियलिटी का पता नहीं चलता है। तो ऐसे भी कुछ जानवर हैं जो लोगों को, जो नए लोगों को कंफ्यूज कर देते हैं। The crocodile you always may tell from the hyena thus, आप एक क्रोकोडाइल और हाइना में किस प्रकार से बता सकते हो उनका डिफरेंस।
Hyena come with merry smile, hyena आते हैं जब तो बहुत प्यारी स्माइल करते हुए आते हैं। But if they weep they are crocodiles, लेकिन यदि वे रोते हैं तो क्रोकोडाइल्स हैं, तो वे मगरमच्छ हैं। इस स्टेंजा का मीनिंग है कि हाइना और क्रोकोडाइल में एक सिमिलैरिटी और एक कंट्रास्ट है। दोनों ही जानवर बहुत बड़े शिकारी हैं, लेकिन हाइना जो है वो जब शिकार करता है तो उनकी जो ग्रुप की आवाज है वो हंसी के रूप में सुनाई देती है, जैसे कि कोई मुस्कुरा रहा हो। और वहीं अगर क्रोकोडाइल शिकार करता है, अपने शिकार को जब निगलता है अपने पेट में, तो उसकी आंखों से आंसू आ जाते हैं। The true chameleon is small, और एक ये ट्रू कैमिलियन, ये बहुत ही सच्चा गिरगिट है, छोटा सा, a lizard sort of thing, एक छिपकली के जैसी चीज। He hasn't any ears at all, इसके पास कान बिल्कुल भी नहीं होते हैं। And not a single wing, और ना ही कोई भी एक पंख होता है। If there is nothing on the tree, और यदि पेड़ पर कुछ भी नहीं है, it is the chameleon you see, तो तब आप देखोगे कि वहां पर कैमिलियन है। यदि कोई भी जानवर नहीं है तो उस पेड़ पर क्या मिलेगा? कैमिलियन। तो स्टूडेंट्स, यहाँ ये पोयम फिनिश होती है। आई थिंक आपको ये पोयम समझ में आई होगी। इस वीडियो को लाइक करना और यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इसी तरह से टेंथ क्लास का सिलेबस आसानी से आप इस चैनल पर स्टडी कर सकते हैं। Thank you very much.